जय हिंद, नमस्ते, वंदे मातरम। साथियों, आप सभी का स्वागत है samadhanstudy के यूट्यूब चैनल पर और आप सभी के लिए पुनः मैं एक बार महत्वपूर्ण सेशन जो आपका NEET है, PNST और जितनी भी सारी एग्ज़ामें हैं अगर नर्सिंग से रिलेटेड है उन सभी के लिए एक महत्वपूर्ण सेशन जो है ये लाए हैं। तो चलिए साथियों, आज का ये सेशन स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आप लोग हमारे साथ बने रहिए। देखिए साथियों, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्या बोला गया जरा सभी लोग ध्यान दीजिएगा। बोला गया है कि अमीनो अम्लों की श्रेणियों क्रम निम्न में से किसके बेस क्रम के द्वारा निर्धारित की जाती है? R R N A, M R N A, T R N A या फिर उपयुक्त सभी होगा। तो साथियों सभी को नोट करना है कि आपका जो राइट आंसर होगा एम जो है आर एन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा कि एम आर एन ए पर उपस्थित क्रमों के अनुसार अमीनो अम्ल जो है उत्पन्न होते हैं और इस कारण से ही अमीनो अम्ल की श्रेणी क्रमशः एम आर एन ए द्वारा क्या होती है, परिभाषित होती है। तो जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी होने वाला है। उसी प्रकार से नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि निम्न में से कौन सा टी आर एन ए के अमीनो एसाइलेशन या चार्जिंग के दौरान होता है। सुनिएगा, ऑप्शन नंबर ए क्या है। ऑप्शन नंबर ए है आपका जो है एटीपी की उपस्थिति में अमीनो अम्ल का सक्रियण, जिसे हम लोग एक्टिवेशन कहेंगे। अमीनो अम्ल का उसके सजी, आ, सजातीय टी आर एन ए से जो है जुड़ना। विकल्प ए बी दोनों या उपयुक्त में से कोई नहीं। क्या आंसर होने वाला है? तो साथियों आप लोग नोट करिएगा। अगर आप सभी लोग आंसर कर पा रहे हैं, ठीक है, अगर आप सभी लोग आंसर कर पा रहे हैं, क्या विकल्प ए और बी दोनों ही टी आर एन ए की उपस्थिति में अमीनो अम्ल का सक्रियण, अमीनो अम्ल का जो है उसके सजीव टी आर एन ए से जुड़ना, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करेंगे, बोला क्या गया है, बोला गया है कि प्रोटीन संश्लेषण के लिए उत्तरदायी कोशिका फैक्ट्री है माइटोकॉन्ड्रिया, अंतःप्रद्रव्य जालिका, गाल्जी काय या फिर राइबोसोम। तो क्या आंसर हो सकता है? तो सभी साथी ध्यान दीजिएगा, प्रोटीन संश्लेषण के लिए उत्तरदायी कोशिका फैक्ट्री जो है आपका वह राइबोसोम है। क्या है साथियों? राइबो जो है सोम करेक्ट आंसर है। ठीक है, क्या है? Ribosome is the right answer. जीवाणु में निम्न में से, जीवाणु में निम्न में से कौन सा टी आर एन ए संरचनात्मक जो है आर एन ए के साथ साथ राइबोसोम के समान व्यवहार करता है? चलिए आंसर करिए।
सभी साथी जरा ध्यान दीजिएगा, five S R N A या फिर एटीन या फिर ट्वेंटी थ्री या वन पॉइंट एट। तो जैसा कि आप लोग आंसर कर पा रहे हैं option number C twenty three S R R N A इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है साथियों, क्या राइट आंसर होगा? ऑप्शन नंबर सी होने वाला है। उसी प्रकार से साथियों हम लोग आगे बढ़ेंगे। दिए गए उस जोड़े को पहचानिए जो प्रारंभ मतलब स्टार्टिंग यो टर्मिनेशन कोड को प्रदर्शित करता है। तो इसकी अगर हम लोग बात करेंगे तो क्या आंसर होने वाला है ये हमें आप लोग बताइए। तो साथियों आपका option number A U G upon में यू ए जी और आपका जो है option number D right answer होगा, मतलब उपयुक्त सभी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ये हमें ध्यान रखना है। उसी प्रकार से नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं कि समारंभन के लिए राइबोसोम ए के, ठीक है, तो जो राइबोसोम है ए के प्रारंभ कोडान में आपका एमआरएनए आएगा, योम फिर आएगा आपका ए यू जी एडिनिन यूरेसिन और गुआनिन, ठीक है, की पहचान प्रारंभिक टीआरएनए की जाती है। तो ये आपका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। उसी प्रकार से नेक्स्ट पर आते हैं, क्या बोला है, गलत जोड़े का चयन करें। क्या है गलत, यहाँ पर कौन सा जोड़ा है उसे हमें चूज करके बताना है। तो देखिएगा, अस्थानांतरित क्षेत्र प्रभावी अनुलिपिकरण प्रक्रिया के लिए आवश्यक है, बिल्कुल सही। अम, अमोचक कारक अनुलिपिकरण के टर्मिनेशन के लिए जो है विराम कोडान वर्ग, ये भी सही है। अनुलिपिकरण इकाई केवल प्रा जो है आपका प्रारंभ मतलब जो है स्टार्ट कोडान सहित आरएनए का क्रम, जी नहीं साथियों ये गलत है, तो डी भी करेक्ट होगा फिर। ठीक है, चलिए आगे आते हैं, जरा ध्यान दीजिएगा। प्रोकैरियोटिक्स जीन, प्रोकैरियोटिक्स जीन जो है अभिव्यक्ति के नियंत्रण के लिए कुछ ऐसे प्रभावी स्थल हैं जो कि आपका, ठीक है, क्या है, जो कि आपका अनुलेखनीय जो है समारंभ की दर को नियमित करते हैं। अनुलेखन इकाई में एक निश्चित उन्नायक के साथ यह आरएनए पॉलीमरेज, तो साथियों जो बी है ना ये आपका करेक्ट आंसर बन जाएगा और फिर होगा आपका अतिरिक्त, ठीक है, सी में। उसी प्रकार से साथियों आगे बढ़ेंगे, सहयोगात्मक, सहयोगात्मक नियामक प्रोटीन कहलाता है। तो सहयोगात्मक नियामक प्रोटीन की अगर हम लोग बात करें, सक्रियण रोधक आवश्यक प्रोटीन या सहायक प्रोटीन, तो क्या है आपका राइट आंसर है आपका सक्रियण, ठीक है, क्या राइट आंसर है? सक्रियण, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। साथियों उसी प्रकार से कौन सा एंजाइम, क्या बोला है, कौन सा एंजाइम उस कोशिका में उत्पादित होता है जिसमें लेक वाई जीन में एक निरर्थक उत्परिवर्तन होता है? बीटा गैलेक्टोसाइडेज या फिर लैक्टोज परमिएज, ट्रांस एसिटाइलेज, क्या हो सकता है? तो जो आप लोग राइट आंसर करेंगे ऑप्शन नंबर ए, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है साथियों, क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर है। अगर नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग बात करेंगे तो प्रोकैरियोटिक डीएनए, प्रोकैरियोटिक डीएनए में जो है आपका प्रोमोटर क्षेत्र की अभिगम्यता जो है क्रमों की सही प्रोटीन की परम, आ, जो है परंपर क्रिया द्वारा विनियमित होती है। ये क्रम कहलाते हैं नियामक, प्रोमोटर, ऑपरेटर या फिर जो है संरचनात्मक जीन। क्या हो सकता है? तो साथियों ऑपरेटर, क्या होगा? ऑपरेटर आपका राइट आंसर होगा, मतलब ऑप्शन नंबर सी आपने सही किया होगा। नेक्स्ट है आपका कि एक ओपेरॉन को निम्न में से क्या विनियमित करने वाला कहा जाता है? अनुलिपिकरणीय इकाई, अनुवन जो है आपका वंशिकल इकाई, प्रोटीन इकाई या फिर एंजाइमी इकाई। जरा बता सकते हैं आप लोग क्या आंसर होगा? तो ओपेरॉन अनुवांशिक पदार्थ या फिर डीएनए का भाग होता है। तो साथियों अनुवांशिक जो है जेनेटिक यूनिट आपका करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा? जेनेटिक यूनिट, ओके, क्या है आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करेंगे, प्रथम ओपेरॉन मॉडल है, प्रथम ओपेरॉन, प्रथम ओपेरॉन मॉडल है टीआरपी ओपेरॉन या फिर लेक ओपेरॉन। तो साथियों आप लोग नोट करिएगा कि प्रथम ओपेरॉन जो है lac operon Jacques and model 1961 में जो है खोजा था, ये हमें ध्यान रखना है, 1961 में खोजा था। चलिए साथियों आगे बढ़ेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग चर्चा करेंगे। बोला है कि जिन विनियमन, ठीक है, जिन विनियमन जो कि आपका एस्चेरिचिया कोलाई ई कोलाई के लैक्टोज ओपेरॉन्स को नियंत्रित करता है, जिसमें लेक फर्स्ट जिन उत्पाद सम्मिलित होता है।
तो साथियों धनात्मक एवं प्रेरणी क्योंकि यह लैक्टोज के द्वारा प्रेरित की जा सकती है, ऋणात्मक एवं प्रेरणीय क्योंकि रोधक प्रोटीन इसमें अनुलेखन को रोकता है। तो साथियों आप लोग नोट करिएगा, बी आंसर करेक्ट है, ऋणात्मक एवं प्रेरणीय क्योंकि रोधक जो है प्रोटीन इसमें अनुलेखन को रोकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों आपका कि लेक ओपेरॉन में कितने नियामक एवं संरचनात्मक जीन उपस्थित होते हैं? एक या दो, एक या तीन, एक या एक, तीन या एक। क्या हो सकता है जरा आप लोग बता सकते हैं। तो साथियों सभी बंधु नोट करिएगा वन, ठीक है, क्या होगा वन एंड थ्री। क्या राइट आंसर है? ऑप्शन नंबर बी होगा। ठीक है ना साथियों, option number B correct answer होगा, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। गलत जोड़े का चयन करें। क्या है? गलत जोड़े का चयन करें। आई जीन लेक ओपेरॉन की दमनकारी के लिए कोडा कोड करता है, क्या ये आंसर होगा? या फिर जेड जिंक बीटा गैलेक्टोसाइटेस के लिए कोड करता है। तो मेरे साथियों राइट आंसर नोट करिएगा, वाई जीन एम्परमिएज के लिए कोड करता है, जो कि बीटा गैलेक्टोज के लिए कोशिका की परंपरागतता कम कर देता है। समझ रहे? नेक्स्ट क्वेश्चन नोट करिएगा साथियों कि आपका बोला है लैक्टोज एक सब्सटेंस है गैलेक्टोसाइटेस के लिए, अल्फा गैलेक्टोसाइटेस के लिए, बीटा गैलेक्टोसाइटेस के लिए या फिर गामा गैलेक्टोसाइटेस के लिए। क्या आंसर है? तो साथियों आपका जो राइट आंसर बन जाएगा वो बन जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्या बीटा गैलेक्टोसाइटेस के लिए। समझ पा रहे हैं, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। अगर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, बोला है कि निम्न में से किसके द्वारा लैक्टोज को कोशिका में पहचान बहु पहुंचाया जाता है? बी गैलेक्टोसाइटेज या फिर परमिएज या फिर ट्रांस एसी जो है टाइलेज या फिर ट्रांसफरेज। क्या आंसर है साथियों? तो नोट करिएगा आपका जो राइट आंसर है आपका क्या परमिएज। क्या साथियों आपका जो राइट आंसर है permease is a right answer, और आप सभी ने बिल्कुल डेफिनेटली आंसर कर पाया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चर्चा करेंगे। क्या दिया है? लेक ओपेरान का रोधक खाली स्थान जुड़ता है एक्सॉन से या फिर इंस्टॉन से, जो है आपका ऑपरेट से या फिर संरचनात्मक जिन से। क्या है साथियों आपका राइट आंसर? तो साथियों आपका जो राइट आंसर होगा क्या ऑपरेटर से। क्या होगा आपका जो राइट आंसर होगा? ऑपरेटर से आपका राइट आंसर है। ठीक, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चर्चा करेंगे, लेक ओपेरॉन मॉडल के लिए गलत कथन का चयन करें। ठीक है, लेक ओपेरॉन मॉडल के लिए गलत कथन का चयन करें। तो ध्यान दीजिएगा, लैक्टोज प्रेरक के समान कार्य करता है जो रोधक को निष्क्रिय कर देता है। रोधक की उपस्थिति में आर जो है आरएनए पॉलीमरेज प्रोमोटर से दूर रहता है। तो साथियों रोधक के द्वारा लेक ओपेरॉन के विनि विनिमय को ऋणात्मक विनिमय कहा जाता है या ओपेरॉन्स का रोधक आर जीन से विशिष्ट अवधि के दौरान संश्लेषण होता है। तो साथियों आपका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर डी होने वाला है। ओके साथियों, डी आंसर करेक्ट है। लेक ओपेरॉन के लिए ग्लूकोज एवं गैलेक्टोज प्रेरक के समान जो है कार्य क्यों नहीं कर सकते? तो क्योंकि वे रोधक के साथ जो है जुड़ नहीं सकते, क्योंकि वे रोधक साथ जुड़ सकते हैं, क्योंकि वे जो है आपका ऑपरेटर के साथ जुड़ सकते हैं, क्योंकि वे रेगुलेटर के साथ जुड़ सकते हैं। तो साथियों नोट करना, क्योंकि क्योंकि वे रोधक के साथ जुड़ नहीं सकते हैं। तो जो आपका राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट पर चर्चा करेंगे, मानव जीनोम परियोजना के लिए निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? कौन सा कथन सत्य है? तो देखिए ध्यान दीजिएगा कौन सा कथन सत्य होगा। यह वर्ष 1990 से शुरू किया गया एवं इसे विशाल परियोजना कहा गया। इस परियोजना के लिए कुल अनुमानित लागत 9 बिलियन यूएस डॉलर होगी और इसका उद्देश्य मानव आरएनए में उपस्थित सभी बीस हज़ार से लेकर पच्चीस हज़ार जीन की पहचान करना है। तो साथियों आपने जो राइट आंसर किया है ऑप्शन नंबर डी, तो डेफिनेटली हमारा राइट आंसर होने वाला है। मानव जीन परियोजना के द्वारा समन, समन्वयित की गई यूरोपियन ऊर्जा विभाग, यूएस ऊर्जा विभाग, राष्ट्रीय स्वास्थ्य संस्थान या विकल्प बी या सी दोनों ही बोथ। तो साथियों आपका जो राइट आंसर है यू आपका यूरोपियन ऊर्जा विभाग और साथ ही यूएस ऊर्जा विभाग। तो ऑप्शन नंबर साथियों जो है ऊर्जा विभाग नहीं, राष्ट्रीय स्वास्थ्य और आपका यू, यूरोपियन ऊर्जा विभाग। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जरा ध्यान दीजिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। निम्न में से, निम्न में से उस कथन की पहचान करिए जिसका मानव जीनोम परियोजना से संबंध नहीं है। यह ऊर्जा 2003 में पूरा हुआ। इसका उद्देश्य 3 बिलियन रासायनिक क्षार जोड़ों के क्रम को निर्धारित करना एवं डाटाबेस में संग्रहित करना, या फिर यह परियोजना में उत्पन्न होने वाले नैतिक, वैद्धांतिक एवं सामाजिक मुद्दों से जुड़ा हुआ। यह जो है आपका अमानवीय जीवों के डीएनए क्रमों से जुड़ा नहीं है। जी हाँ साथियों, यह अमानवीय जीवों के डीएनए क्रमों से जुड़ा नहीं है, ये बिल्कुल सही बात बोल रहा है, तो डी आंसर करेक्ट है। आगे चलेंगे और गलत कथन का चयन करना है। तो व्यक्त अनुक्रम घुड़ी जीन्स जो आरएनए के रूप में अभिव्यक्त होते हैं, जी हाँ साथियों ये तो सही है। अनुक्रम टिप्पण जो है आपका कोडिंग जो है क्रोमो सहित जीनोम का अनुक्रम है, ये गलत है, ठीक है ना। तो क्या है, बी गलत है, फिर तो सही होगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन की चर्चा करेंगे। देखिए क्या है कि मानव जीनोम परियोजना में अनुवांशिक एवं भौतिक नक्शे कैसे उत्पन्न किए गए हैं, तो आप लोग बता सकते हैं कि आंसर क्या होने वाला है। तो मेरे साथियों नोट करिएगा क्या होने वाला है। आपका जो राइट आंसर है वो होगा रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज का उपयोग करके। सी आंसर करेक्ट होगा। क्या होगा साथियों, सी आंसर बिल्कुल करेक्ट है, ये हमें ध्यान रखना है। मानव जीनोम परियोजना द्वारा बताई गई मानव जीनोम में उपस्थित न्यूक्लियोटाइड की सटीक संख्या है। अप्रॉक्स संख्या आप लोग बताना है, तो अप्रॉक्स संख्या होगी 3164.7 बिलियन मिलियन, ठीक है। क्या है आपका ऑप्शन नंबर ए ही आपका करेक्ट आंसर है। चलिए उसी प्रकार से नेक्स्ट है आपका कि औसत जिन में क्या बोला है कि औसत जिन में 3000 बेस क्षार होते हैं, किंतु इनके आकार में भिन्नता होती है। मनुष्य को ज्ञात सबसे बड़ी जिन जो होगा वो होगा आपका डाई स्पेक्ट्फिन में जो है आपका कितने 2.4 मिलियन क्षार होते हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। तो साथियों ये थी आपकी महत्वपूर्ण और बेहतरीन सी क्लास, शानदार सी क्लास। आई होप थोड़ी सी जो है चीज़ें क्वेश्चन आपको तो उतने ही मिले हैं 30, परंतु थोड़ा जो है सेशन को मैंने जल्दी समाप्त किया है। तो मिलते हैं साथियों नेक्स्ट सेशन में, अपना ख्याल रखिएगा और क्लासेस का रिवीजन जरूर करना। चलिए धन्यवाद, जय हिंद।